हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल माई हैंड food पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल दानेदार बेसन के लड्डू की रेसिपी, जो कि बिल्कुल ही हलवाई स्टाइल है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने ले लिया है दो कप बेसन। तो ये आप मोटा या बारीक दोनों ही ले सकते हैं। और एक तिहाई हमने ले लिया है देसी घी। तो एक तिहाई कप हम देसी घी ले लेंगे। तो इसमें से हम अभी थोड़ा ही घी डालेंगे। अब ये घी गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर डाल देंगे बेसन। तो ये हमने दो कप बेसन इसके अंदर डाल देंगे। तो घी को हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, इसमें एकदम नहीं डालेंगे। तो जैसे ही हमारा घी गर्म हो गया, हमने इस बेसन डाल दिया और इसको अच्छे से हम अब भून लेंगे। अभी देखिए सूखा सूखा सा लग रहा है, तो इसके अंदर हम अभी और घी ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमने हल्का सा भूना, अभी सूख रहा है, तो इसके अंदर हम और घी ऐड कर लेते हैं। तो ये हमने और घी ऐड कर लिया है। तो बिल्कुल हमारा बेसन घी के अंदर तर हो, इस इतना हमारे को इसमें घी डालना है। बिल्कुल भी हमारा बेसन सूखा नहीं रहना चाहिए। और ये देखिए हमने सारा बेसन को इसके अंदर तर कर लिया है घी के अंदर। तो देखिए अभी आपको सूखा सूखा सा लग रहा है, मगर जैसे जैसे ये भुनता चला जाएगा तो ये घी को रिलीज़ कर देगा। तो अब हम ले लेंगे इसके अंदर एक चौथाई कप सूजी। तो सूजी से इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा भुन जाएगा तो इसके अंदर हम डाल देंगे सूजी। हम सूजी को पहले नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारी सूजी है जो जल जाएगी, इसलिए हमने थोड़ा सा बेसन भुन गया है, उसके बाद हमने सूजी डाली है। और इन दोनों को हम अच्छे से भून लेंगे हम धीमी आंच पे। तो धीमी आंच पे अच्छे से हम जब भुन जाएगा तो देखिए हमारा ये फूल गया है बेसन और घी को इसने रिलीज़ कर दिया है। तो ये देखिए अच्छे से भुन गया है। इसको हम ठंडा होने रख देंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसको थोड़ी देर चलाएंगे भी। और हम ले लेंगे एक कप चीनी। अब देखिए बिल्कुल हमारा ठंडा हो चुका है ये। जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तभी हमें इसमें पिसी हुई चीनी या आपको बूरा या तगार डाल देना है। तो ये देखिए हमने डाल दिए। अगर आपको चीनी ज़्यादा पसंद है तो आप और ऐड कर सकते हैं, अगर कम खाते हैं तो इसके अंदर आप चीनी को कम भी कर सकते हैं। तो ये इतनी बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये देखिए हमारी बिल्कुल अच्छे से इसके अंदर हमने चीनी मिक्स कर दी है और ये हमारा बिल्कुल डो तैयार हो चुका है बेसन का। अगर आपका डो पतला हो जाता है तो फ्रेंड्स आप इसको फ्रिज में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए, तो ये बिल्कुल सेट हो जाता है। और ये देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया हाथों से। अब हम इसकी शेप बनाएंगे। तो ये अच्छे से मिक्स होने के बाद अब हम इसकी शेप तैयार कर लेते हैं। तो हम लेंगे एक चम्मच, तो इसका हम मेज़रमेंट कर लेते हैं। तो एक चम्मच लेंगे और इस तरह से हम ले लेंगे। तो ये मैंने दो चम्मच इसके अंदर इसका मिक्सचर लिया है। और ये देखिए इसको हम हाथों से अच्छे से बांध लेंगे।
तो हमें टाइट बांधना है और इस तरह से गोल कर लेना है। ये तैयार हो गया हमारा लड्डू। तो देखिए एक और हम आपको बना के दिखाते हैं। तो ये हमने दो चम्मच मिक्सचर ले लिया है इसका और इसको अच्छे से टाइट करके हम इस तरह से बांधेंगे और इस तरह से गोल गोल घुमा लेंगे और इस तरह से एक दूसरे हाथों पे डाल करके इस तरह से गोल गोल कर लेंगे तो बिल्कुल शेप आ जाएगी बिल्कुल गोल। तो ये देखिए तैयार है हमारे बिल्कुल हलवाई स्टाइल बेसन के लड्डू। तो फ्रेंड्स बिल्कुल स्वादिष्ट, बिल्कुल मार्केट स्टाइल बने हैं, आप ज़रूर बना के देखिएगा। तो देखिए हम आपको एक तोड़ के दिखाते हैं अंदर से कितना दानेदार बना है। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया इसका, बिल्कुल मार्केट स्टाइल, कोई कह नहीं सकता ये आपने घर पे बना है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल बन गई। तो फ्रेंड्स आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे कृष्णा।